हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? आपका स्वागत है हमारे इस खास वीडियो में। सो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं मई मंथ का डेटा क्या रहा है अबाउट द UPI. दोस्तों UPI बेटा क्या होता है, जो मेरे पीछे इमेज दिख रही है आपको, आप यूज करते हैं फोन पे, जी पे, पेटीएम, व्हाट्सएप पे, अमेजन पे, ये सब UPI है दोस्तों। तो UPI का डेटा जो है वो हमारे एग्जाम में भी आता है और आपको पता भी होना चाहिए क्या ग्रोथ हमारे देश में चल रही है UPI में दोस्तों। तो अभी NPCI ने मई मंथ का डेटा शो किया है और हमको देखने को मिल रहा है दोस्तों कि जब से UPI लॉन्च हुआ है इसने अपने सारे रिकॉर्ड ब्रेक कर दिए हैं। तो मई मंथ में सबसे ज्यादा ट्रांजैक्शन हुआ है UPI से, इसके बारे में आपको हम आपसे बात करेंगे, ठीक है। देखिए सो गाइस, इंफॉर्मेशन क्या है, UPI transaction set new record, scale 14.04 billion peak in May. इसका मतलब क्या हुआ कि मई मंथ में दोस्तों टोटल UPI से हमारे देश में मिला लें तो 14.04 बिलियन ट्रांजैक्शन हुए, जो अपने आप में एक रिकॉर्ड है दोस्तों। पूरी इंफॉर्मेशन यहां देखिए हम क्या बात कर रहे हो। तो क्या इंफॉर्मेशन है, तो बताया गया कि UPI transaction clocked a new high in value in May. इसका मतलब कि अब तक के रिकॉर्ड टूट गए हैं। तो मई मंथ में UPI को एक नया ऊंचाइयां मिला है। क्या दोस्तों कितना, बाय प्रोसेसिंग 14.04 बिलियन ट्रांजैक्शन। इसका बेटा मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हुआ कि टोटल 14.04 बिलियन ट्रांजैक्शन UPI से हुए हैं, जिसकी वैल्यू है 20.45 ट्रिलियन रुपी दोस्तों। हाँ, यानी 14.04 बिलियन ट्रांजैक्शन हुए नंबर्स में, जिसकी वैल्यू है 20.45 ट्रिलियन। आप बोलेंगे सर एक बात बताइए, ये कम क्यों है, ज्यादा क्यों है? भाई सिंपल सी बेटा है दोस्तों, अगर मान लीजिए आप मार्केट में गए दोस्तों और आपने मान लीजिए गाइस आपने खरीदा एक जीन्स का पैंट। अब दोस्तों जीन्स का पैंट दोस्तों आपने एक खरीदा, कितना बेटा उनका हजार रुपए का। तो बेटा आपने अपना फोन पे यूज किया, आपने क्यूआर स्कैन किया, पेमेंट किया, यानी गाइस आपने केवल एक बार किया ट्रांजैक्शन, यानी एक दोस्तों, और उसका अमाउंट हजार रुपए। इसलिए बेटा ये हमेशा कम होगा, ये ज्यादा होगा दोस्तों। ये नंबर ऑफ ट्रांजैक्शंस हैं और ये उसकी वैल्यू है दोस्तों 20.45 ट्रिलियन रुपीस गाइस। क्या बोला गया, May number were the highest in terms of the value and the volume since UPI turn operational in April 16। जब से UPI ऑपरेशनल हुआ है दोस्तों अब तक का सबसे बड़ा ये ट्रांजैक्शन है अभी तक का, मतलब इसने रिकॉर्ड सारे ब्रेक कर दिए मई मंथ, मई मंथ 2024। अब दोस्तों क्या बोला था यहाँ पे, next information, data shared by the NPCI, National Payment Corporation of India दोस्तों। गाइस NPCI जो बॉडी है दोस्तों, ये जो UPI है इसने डेवलप किया है दोस्तों, UPI work under the NPCI. हाँ, तो NPCI ने बेटा डेटा शो किया है that the May figure were 49% up in the volume, in the volume, ठीक, and 39% up in the value compare to the same month in 2023। दोस्तों।
इसका मतलब है अगर हम मई 2024 को दोस्तों जो डेटा हमारे पास आया है अगर हम कंपेयर करते हैं मई 23 से दोस्तों, तो क्या बोला गया है, तो बेटा क्या बोला गया है कि उनचास परसेंट अप इन वॉल्यूम, यानी गाइस अगर हम केवल वॉल्यूम में कंपैरिजन करते हैं तो उनचास परसेंट ज्यादा बढ़ा है दोस्तों। एंड दोस्तों वैल्यू की बात करें guys, thirty nine percent in value, forty nine percent in volume and thirty nine percent in value, forty nine percent in volume and thirty nine percent value. दोस्तों ऐसे question State Bank of India exam में ऑलरेडी आ चुके हैं, इसलिए मैं आपसे बोलूंगा इसे ध्यान से पढ़ना। Forty nine percent in volume and thirty nine percent value, इतना ग्रोथ दोस्तों आया है अगर हम मई तेईस से कंपेयर करें तो, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों यहां क्या बोला गया, सो गाइस ये हमने इमेज ली है from the site of UPI दोस्तों, हाँ मतलब NPCI से। यहाँ बेटा क्या देखो दोस्तों, क्या बोला गया कि मई मंथ में आपका नंबर ऑफ ट्रांजैक्शन कितना है 14.04 बिलियन, ठीक है, जिसकी वैल्यू आई है 20.45 लाख करोड़ दोस्तों, ठीक है। अब क्या बोला गया कि अगर हम इसे मई तेईस से कंपेयर करें तो 49% दोस्तों क्या है ग्रोथ है बेटा यहाँ पर। और दोस्तों अगर हम बात करते हैं क्या, तो यहाँ 37 है, 39 होगा, ये गलत है, यहाँ मिसप्रिंट हो गया। एंड 39% गाइस ग्रोथ बेटा जो है ये दोस्तों आपका वैल्यू में आया है दोस्तों, ठीक। यानी गाइस आपका एवरेज डेली ट्रांजैक्शन अमाउंट आया है पैंसठ हजार नौ सौ छाछठ करोड़ रुपए दोस्तों एवरेज। यानी गाइस एवरेज डेली बेसिस पर UPI से गाइस पैंसठ हजार नौ सौ छाछठ करोड़ रुपए का डेली लेवल पे ट्रांजैक्शन हुआ है। ये डेटा याद रखना पड़ेगा दोस्तों। हाँ इसके बेटा बात देखिए अब दोस्तों यहाँ पे गाइस आपको दोस्तों अप्रैल मंथ की इन्फॉ हाँ अप्रैल मंथ की इंफॉर्मेशन देखिए दोस्तों, मई अप्रैल, और ये गाइस ये हो गया आपका मार्च मंथ का देखो, तो बेटा ये मार्च हो गया, ये अप्रैल हो गया बेटा, ये मई हो गया दोस्तों, ठीक है गाइस। तो आपको करना नहीं है, आप पहले ये सब देख लो एक बार, ये जो टिक किया मैंने ये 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 और ये इंफॉर्मेशन गाइस। हाँ इसके बाद दोस्तों देखो मार्च मंथ की इंफॉर्मेशन है, प्रीवियस मंथ इंफॉर्मेशन है, तो वो आप देख लो एक बार, ठीक है। तो गाइस मई मंथ की हमने इंफॉर्मेशन की बात की। अब दोस्तों आपके एग्जाम के लिए जो इंपॉर्टेंट पॉइंट हो सकते हैं अबाउट द UPI, हम उसकी बात करेंगे, ठीक है। देखिए दोस्तों तो आपके एग्जाम में और क्वेश्चन पूछ सकता है क्या, जैसे फुल फॉर्म ऑफ UPI दोस्तों, Unified Payments Interface, ये कब लॉन्च हुआ है, 2016। राइट नाउ हम कौन सा वर्जन यूज कर रहे हैं UPI का, 2.2। इसकी लिमिट दोस्तों यहां बड़ा कंफ्यूजन है, लिमिट UPI की लिमिट क्या होती है देखिए तो देखो इन द नॉर्मल केस दोस्तों एक लाख रुपए, ठीक है। बट दोस्तों अगर बेटा हम बात करते हैं कैपिटल मार्केट की, अगर आपको शेयर खरीदना है बेचना है दोस्तों दो लाख रुपए, ठीक, two lakh for the capital market as well as insurance दोस्तों। अगर दोस्तों आपको इंश्योरेंस का पेमेंट करना है या निवेश करना है तो दो लाख रुपए दोस्तों, हाँ। And the forward remittances, and the forward remittance, इसका बेटा मतलब क्या हुआ, अगर विदेशों से पैसा, अगर विदेशों से पैसा आपको अकाउंट में आना है दोस्तों, तब भी 2 लाख लिमिट इसकी है गाइस, ठीक है। और देखिए and 5 lakh for the hospital expenses, educational institute दोस्तों, IPO and retail direct scheme. इसका बेटा मतलब है कि अगर आप कोई सरकारी सिक्योरिटी खरीदते हैं तो 5 लाख रुपए दोस्तों। ये लिमिट याद रखिए दोस्तों, ये लिमिट आपको कहीं मिलेगी नहीं जल्दी इस तरीके से। सो गाइस मैंने आपको कुछ पॉइंट समझा दिया, एग्जाम में क्वेश्चन बेटा आता है तो अब देखना इसे, ठीक है। चलिए गाइस, तो यहाँ पर हमारी ये वीडियो एंड होती है और ये वीडियो आपके एग्जाम के लिए परफेक्ट वीडियो है, इसमें कोई फालतू इन्फॉर्मेशन नहीं है जो एग्जाम में ना आए दोस्तों। तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा और याद कर लीजिएगा, ठीक है। Data is always important for bank examination. Thank you so much, अपना ख्याल रखिए, थैंक यू।